हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Oppo F25 Pro phone में आप लोग भाषा कैसे चेंज कर सकते हो। अगर आपके पास एक Oppo F25 Pro phone है और इस फ़ोन में जो आपको भाषा चेंज करना है, मतलब आपके फ़ोन में पूरे सिस्टम में जो भी लैंग्वेज आ रहा है गाइस, नॉर्मली आपको इंग्लिश लैंग्वेज ही देखने को मिलता है, लेकिन अगर आपको जो इसको चेंज करना है और यहाँ पर दूसरा लैंग्वेज आपको लगाना है, कुछ भी लैंग्वेज आप लोग लगा सकते हो गाइस, जितने भी लैंग्वेज होते हैं सब यहाँ पर से आप लोग चेंज करके अपने फ़ोन में लगा सकते हो। तो कैसे आप लोग अपने इस फ़ोन में पूरे सिस्टम के लैंग्वेज को ही चेंज कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सिस्टम लैंग्वेज को चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस एडिशनल सेटिंग्स का। तो इस एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लैंग्वेज एंड रेजियन का। तो इस लैंग्वेज एंड रेजियन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ऐड ए लैंग्वेज का ऑप्शन आएगा, तो इस ऐड ए लैंग्वेज पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पर आपको बहुत सारे लैंग्वेज देखने को मिल जाएंगे। तो जो भी लैंग्वेज आप लोग अपने फ़ोन में लगाना चाहते हो चेंज करके उस लैंग्वेज को ढूंढ लेना और उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद वो लैंग्वेज यहाँ पर ऐड हो जाएगा। अभी आपको इस लैंग्वेज को ऐसे पकड़ के रखना और इसको ऐसे ऊपर स्क्रॉल कर देना है। स्क्रॉल करते ही देख सकते हैं चेंज टू उस लैंग्वेज का नाम आ चुका है, तो इस पर हम चेंज पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही आपका जो सिस्टम लैंग्वेज है वो चेंज हो जाएगा। अभी मेरे पूरे फ़ोन का लैंग्वेज देख सकते हो चेंज हो चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Oppo F25 Pro phone में आप लोग लैंग्वेज चेंज कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।